हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम सेन वंश के बारे में यहाँ पर देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सेन वंश जो है दक्कन के कर्नाटक क्षेत्र में था। कहाँ पर था? ढक्कन यानी दक्षिण भारत के कर्नाटक क्षेत्र में ये पड़ता है। राजवंश वहाँ पर ये फैला हुआ था। तो देवपाड़ा प्रशस्ति में सेन वंश अपने आप को ब्रह्म क्षत्रिय मानते हैं। तो एग्जामिनर पूछेगा कि किस प्रशस्ति में सेन अपने आप को ब्रह्म क्षत्रिय मानते हैं, तो आंसर हमारा होगा देवपाड़ा। इस वंश की स्थापना सामंत सेन ने की थी। विजय सेन से एक हजार पंचानवे से लेके ग्यारह सौ fifty eight, eleven hundred fifty eight ईस्वी इस वंश का प्रथम महत्वपूर्ण शासक था। उमापतिधर द्वारा रचित देवपाड़ा प्रशस्ति में विजय सेन की विजयों का उल्लेख मिलता है। बल्लाल सेन ने जाति प्रथा व कुलीन प्रथा, अब यहाँ पर एक शासक आते हैं बल्लाल सेन। आ, तो बल्लाल सेन ने जाति प्रथा तथा कुलीन प्रथा को संगठित किया और कुलीनवाद नामक सामाजिक आंदोलन भी चलाया था। बल्लाल सेन ने स्मृतियों पर दान सागर की रचना व अद्भुत सागर नामक ग्रंथ की रचना प्रारंभ की, जो उसके पुत्र लक्ष्मण सेन ने इसको 1205 में पूरा किया था। अद्भुत सागर खगोल विज्ञान की पुस्तक है, खगोल विज्ञान की पुस्तक है अद्भुत सागर। तो यूजीसी नेट में कई बार ये बल्लाल सेन से जो है क्वेश्चन यहाँ से बने हुए हैं। बल्लाल सेन ने आचार सागर व प्रतिष्ठा सागर नामक धार्मिक व सामाजिक ग्रंथों की रचना की थी। बल्लाल सेन ने गुडेश्वर, निशंक, शंकर आदि की उपाधि धारण की थी। लक्ष्मण सेन ने प्राचीन राजधानी गौड़ के समीप अन्य राजधानी लखनौती की स्थापना की थी, जिसको लक्ष्मणवती कहते भी हैं। 1202 में बख्तियार खिलजी ने लखनौती पर अधिकार कर लिया था। गीत गोविंद व चंद्रलोक के लेखक जयदेव और पवन दूत, पवन दूत और लेखक धोई, ये किसके? लक्ष्मण सेन के ही दरबार में थे। लक्ष्मण सेन ने गहड़वाल नरेश जयचंद को पराजित किया था। लक्ष्मण सेन ने दरबारी कवि श्रीधर दास ने सदु सदुकी तक सदुकी सदुकी तक कर्णमृत की इस रचना की थी। इसमें लक्ष्मण सेन द्वारा रचित कुछ रचनाएं, कविताएं भी सम्मिलित हैं। लक्ष्मण सेन ने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। लक्ष्मण सेन के लेख विष्णु की स्तुति से प्रारंभ होते हैं। आगे देखते हैं, लक्ष्मण सेन ने अपने वंश के विपरीत वैष्णव धर्म का अनुयायी जो थे ये थे। तो इनके वंश जो है शैव वंश के थे, लेकिन उन्होंने उसके अलग ही वैष्णव धर्म को अपनाया था। ब्राह्मण सर्वस्व का लेखा हलायुध जो है वो लक्ष्मण सेन का जो है प्रधान न्यायाधीश व मुख्यमंत्री था। लक्ष्मण सेन ने लक्ष्मण संवत भी चलाया था। इसकी राज्यसभा में पांच रत्न थे, जयदेव, धोई, श्रीधर दास, हलायुध और उमापतिधर। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि किसके दरबार में पांच रत्न थे। तो नौ रत्न तो हमने सुने होंगे, तो यहाँ पर पांच रत्न जान लीजिए। लक्ष्मण सेन वंश के राजा लक्ष्मण सेन के दरबार में पांच रत्न थे। कौन कौन से थे? जयदेव, धोई, श्रीधर दास, हलायुध, उमापतिधर। सेन शासक शैव धर्म के अनुयायी थे, लेकिन सिर्फ एक लक्ष्मण सेन थे जिन्होंने वैष्णव धर्म अपनाया था। विजय सेन ने देवपाड़ा में प्रद्युम्नेश्वर शिव का शानदार मंदिर बनवाया था। तो ये थी कुछ सेन वंश की छोटी सी कहानी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, ज्वाइन करें, ज्वाइन बटन पे दबा के ज्वाइन करें और मिलते हैं हम अगले वीडियो में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।